Friends, how are you all? I welcome you all to my channel that is CBSE History. Today in this video we will discuss about class 12 chapter 1st that is the story of the first cities Harappan archaeology. आज की इस वीडियो में हम इस चैप्टर के पार्ट फोर्थ, ये इस सीरीज़ का फोर्थ वीडियो है जिसमें Harappan script, Harappan administration, seal, religion and we will also discuss about the end of this civilization. बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये जिसमें हम इस सभ्यता से जुड़े बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक्स को कवर करेंगे, इसलिए don't forget to watch, like and share and subscribe my channel. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज के हम वीडियो को। वीडियो की शुरुआत हम करते हैं हड़प्पन सील से। The most distinctive feature of the Indus valley civilization is the seal. Harappa की सभ्यता में बहुत सारी seals मिली है और ये यहाँ का सबसे इम्पोर्टेंट आर्टिफैक्ट्स माना जाता है। तो seals and sealings were used for facilitating long distance communication. Seals का जो यूज़ है, मुद्राओं का जो यूज़ है, बहुत दूर के प्रदेशों तक के जो संचार और कम्युनिकेशन के लिए किया जाता था। ये जो seals है इनका यूज़ किया जाता था when a bag of goods was transported. जब किसी चीज़ों से भरे हुए बैग को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसपोर्ट किया जाता था या ले जाया जाता था तो its mouth was tied with rope and wet clay with one और more seals being pressed to leave an impression. इस बैग के ऊपर, उसके मुंह के ऊपर एक रस्सी बांधी जाती थी और उस रस्सी के ऊपर गीली मिट्टी से उसके ऊपर किसी विशेष प्रकार की मुद्रा का अंकन किया जाता था और ये मुद्राएं जो है बहुत अधिक मात्रा में हड़प्पा में मिली है। इन मुद्राओं के अंकन से this ensure that the bag has not been meddled with. ये मुद्राएं इस बात की श्योरिटी होती थी कि उस बैग को टेम्पर्ड नहीं किया गया है या फिर उस बैग को खोला नहीं गया है, उसमें से कोई सामान इधर-उधर नहीं हुआ है। वो उसकी सील पैकिंग को इंश्योर करने के लिए इन seals को लगाया जाता था। तो हड़प्पन सभ्यता का ये बहुत ही इम्पोर्टेंट आर्टिफैक्ट्स है जो उनके लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन को और साथ ही साथ उनके सिविलाइजेशन के डेवलपमेंट को भी शो करता है कि इस तरह से वो लोगों में, अ, सील के द्वारा अपनी चीज़ों को आइडेंटिफाई भी करते थे और सिक्योर भी करते थे। फिर आगे बात करते हैं इस सभ्यता की script की। सिंधु सभ्यता में बहुत सारे स्क्रिप्ट्स के सिंबल मिले हैं। यहाँ की लिपि के बारे में भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली है। इनकी seals के ऊपर जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं कुछ लेटर्स एनग्रेव्ड किए हुए हैं। ये यहाँ की script है, लेकिन यहाँ की script को जो है पढ़ने में अभी जो है सफलता नहीं मिली है, स्टिल इट इज़ अनडिसाइफर्ड। यहाँ की script जो है उसकी मुख्य विशेषताओं में देख सकते हैं, ये शॉर्ट थी, इसमें ज़्यादा लेटर्स नहीं है, अराउंड 375 टू 400 तक इसमें सिंबल्स मिले हैं। ये चाइनीज़ script की तरह चार या पाँच हज़ार शब्दों या लेटर्स वाली script नहीं थी, वेरी शॉर्ट script थी और इसकी जो लेटर्स है वो भी अल्फ़ाबेटिकल नहीं थे, ठीक है, अल्फ़ाबेट नॉट अल्फ़ाबेटिकल। फिर इसके जो सिंबल्स हैं वो most of the symbols were pictorial, चित्रात्मक यहाँ की लिपि लगती है जिसमें ज़्यादातर लेटर्स जो है चित्र नुमा दिखाई देते हैं। और इसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है it was written from right to left. इस लिपि को पहले राइट में से शुरुआत करके फिर लेफ्ट की तरफ लिखा जाता था, ठीक है। ये उर्दू या अरबिक script की तरह इसको राइट टू लेफ्ट लिखा जाता है, न कि आज की इंग्लिश या हिंदी में हम जिस तरह से लेफ्ट टू राइट लिखते वैसे इसको नहीं लिखा जाता था। Script have been found on seals, copper tools, jewellery and rims of jar. Script बहुत सारी जगह मिली है, बहुत सारी जगह पर ये script लिखी हुई मिली है, जिसका मतलब है कि बहुत अधिक मात्रा में script का यूज़ वहाँ पर होता था, जिनमें seals के ऊपर कॉपर के जो टूल्स मिले हैं, ज्वेलरीज मिली है और जार्स की जो राउंड नेक है उसके चारों तरफ ऐसे बहुत सारे script लिखी हुई मिली है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इट स्टिल नॉट डिसाइफर्ड, अभी तक इसको पढ़ा नहीं जा सका है और इस वजह से इस सभ्यता के बहुत सारे रहस्यों की जानकारी जो है अभी तक नहीं हो पाई है। लेकिन script से संबंधित ये महत्वपूर्ण बातें हैं, ये वेरी शॉर्ट है, नॉट अल्फ़ाबेटिकल है, पिक्टोरियल है और it was written from right to left, लेकिन it is still not deciphered. तो ये महत्वपूर्ण बातें आपको इस सिंधु सभ्यता की लिपि के संबंध में ध्यान रखनी है। इसके बाद इसकी अगर script के लेटर्स को हम देखें तो ये देखो पिक्चर्स के रूप में बहुत सारे लेटर्स आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, उनमें से ज़्यादातर लेटर को नहीं आइडेंटिफाई किया जा सका है, लेकिन इसमें से एक लेटर जो है वो आज भी भारत में या वैदिक सभ्यता में यूज़ किया जाता रहा है, जिसको हम स्वस्तिक स्वस्तिक के नाम से जानते हैं। अब इसका भी अर्थ मीनिंग क्या था, ये इसका क्या यूज़ था, ये भी अभी तक नहीं पता चल पाया है, लेकिन इस तरह की script जो है उसके सिंबल्स इस सभ्यता में मिले हैं। फिर हम आगे बात करते हैं इस सभ्यता में नाप तोल के व्यवस्था के बारे में। इस सभ्यता में नापने तोलने के बहुत सारे बाट जो है वो देखने को मिले हैं। बहुत सारे बाट जो है यहाँ पर पाए गए हैं, विशेष प्रकार की शेप के आकार के बाट यहाँ देखने में आ, आए हैं। Weights were made of stone chert. यहाँ पर जो तोलने के बाट हैं वो चर्ट नामक पत्थर से स्पेशली बनाए जाते थे या विशेष प्रकार के पत्थर चर्ट से ये बने होते थे। और इनका जो शेप है वो क्यूबिकल होता था, ये घनाकार होते थे, घन के आकार के, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं इस शेप के बने रहते थे और ये चर्ट पत्थर के होते थे। तो ये दो महत्वपूर्ण बातें हैं, चर्ट पत्थर से बने होते थे यहाँ के बाट और क्यूबिकल शेप में या घनाकार होते थे। दूसरी महत्वपूर्ण बात इन बाटों के संबंध में थी कि यहाँ के जो कम वजन तोलने वाले जो बाट थे वो बाइनरी सिस्टम को फॉलो करते थे, यानी एक दो चार आठ सोलह का सिस्टम, यानी दस ग्राम बीस ग्राम चालीस ग्राम अस्सी ग्राम और एक सौ साठ ग्राम का सिस्टम जो है उसमें ये चलते थे। जबकि हायर डिनोमिनेशंस जो है ज़्यादा माप तोल के जो बाट होते थे वो डेसिमल सिस्टम को फॉलो करते थे, यानी ज़्यादा वजन का अगर कोई सामग्री होती थी तो उसको बड़े बाट से तोला जाता था और बड़े बाट के साथ फिर छोटे जो बाट होते थे उनका उपयोग करके जो है वजन तोलने में इन तरह के तकनीक का यूज़ ये लोग करते थे। ठीक है, तो बाटों से संबंधित, Weight system से संबंधित दो तीन बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं कि ये चर्ट पत्थर के बने होते थे, ये क्यूबिकल शेप में होते थे, लोअर डिनोमिनेशन जो थे वो बाइनरी को फॉलो करते थे और हायर डिनोमिनेशन जो होते थे वो डेसिमल सिस्टम को फॉलो करते थे। इसके बाद हम बात करते हैं इस सभ्यता की अथॉरिटी के बारे में कि यहाँ जो शासक या प्रशासन जैसी कोई व्यवस्था, राजा जैसी कोई व्यवस्था थी या नहीं थी। तो इस सभ्यता से जो script मिली है उससे अभी तक कोई महत्वपूर्ण जानकारी नहीं मिल पाई है, तो हिस्टोरियंस इस बात पर अभी भी जो है पूरी तरह से आ, नहीं बता पाए हैं कि इस सभ्यता में कोई अथॉरिटी थी या नहीं थी। लेकिन ऐसा माना जाता है, it is believed that complex decisions were taken and implemented. लेकिन इस सभ्यता को देखकर ये लगता है कि इस सभ्यता में कोई ना कोई तो ज़रूर रहा होगा जो बड़े महत्वपूर्ण निर्णयों को लेता था और उन्हें कार्यान्वित भी करवाता था। और ये दोनों ही बातें कि निर्णय लिए जाते थे, लेने वाले कोई लेख थे, लोग थे और वो उनको कार्यान्वित भी करते थे, निम्नलिखित दो बातों से पता लगता है। पहला तो यहाँ पर जितनी भी चीज़ें मिली है उन सब चीज़ों को देखकर लगता है कि बहुत सारी सिमिलैरिटी उनमें देखने को मिलती है, यूनिफॉर्मिटी, सब जगह एक जैसे रोड्स मिले हैं, सब जगह एक जैसी नालियों की व्यवस्था मिली है, मकानों का आर्किटेक्चर तो जो था वो भी एक जैसा था, शहरों का प्लान स्ट्रक्चर जो है वो भी एक जैसा देखने को मिलता है। फिर यहाँ पर पोट्री की डिज़ाइन है, Bricks की डिज़ाइन, ईंटों की शेप और साइज़ लगभग एक जैसी मिलती है, Weight system भी सभी जगह एक जैसा देखने को मिलता है, सील सिस्टम भी लगभग सभी जगहों पर एक जैसा मिला है। तो ये सारी जगह जो सिमिलैरिटी देखी जाती है इससे पता लगता है कि इस पूरी सभ्यता में एक कोई केंद्रीकृत शासन प्रणाली थी, सेंट्रलाइज सिस्टम था जिसके द्वारा इन सभी शहरों को मॉनिटर किया जाता था और उन पर जो है निर्णय दिए और दिए जाते थे। ठीक है, अब एक और चीज़ जो है दूसरा यहाँ पर है कि आ, सभी जगह पर मटेरियल्स जो है वो बनाए जाते थे और डिफरेंट प्लेसेस पर मिले हैं। They were of uniform ration, ठीक है, ज़्यादातर सभी जगहों पर एक जैसे ये सब चीज़ें मिली है, चाहे वो कश्मीर से गुजरात तक का एरिया है, वहाँ सभी जगह एक जैसी ईंटें मिली, एक जैसे बाट मिले हैं, एक जैसे रोड्स और जो है जल निकास प्रणाली मिली है। तो ये सारी चीज़ें बताती है कि यहाँ पर कोई ना कोई अथॉरिटी ज़रूर रही होगी। लेकिन the question, who organized these activities? Was there a central authority who decide all important issues? We have no answer to these questions. तो यहाँ पर कोई सेंट्रल अथॉरिटी थी या फिर जो है ये डिसीजन जो है कौन लेता था, कैसे लेता था, इसके बारे में अभी हिस्टोरियंस पूरी तरह से श्योर नहीं है। ठीक है, अब क्यों श्योर नहीं है? क्योंकि निम्नलिखित बातों से हम देख सकते हैं कि पैलेसेस एंड किंग्स से रिलेटेड उनकी जो है इस सभ्यता में कैसी स्थिति थी। Historians have not been able to find concrete evidence to prove that there was a king और सेंट्रल अथॉरिटी। तो हिस्टोरियंस को कहीं पर भी राजा या किसी केंद्रीकृत शासन व्यवस्था से संबंधित कोई महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर नहीं मिल पाई है। A large building has been found at Mohenjodaro but no palace like spectacular features have found to be associated with it. Mohenjodaro में एक बहुत बड़ी बिल्डिंग मिली है, लेकिन वो बिल्डिंग किसी महल की तरह बहुत ही शानदार नहीं है, उसमें उस तरह का कोई फीचर नहीं मिला जिससे ये लगे कि वो एक महल रहा होगा, राजा का महल रहा होगा। तो महलों जैसी भी कोई इमारत यहाँ पर नहीं मिल पाई है जिससे ये पता लगे कि यहाँ पर राजा या सेंट्रलाइज सिस्टम था। A stone statue has been found from Indus valley civilization. हाँ, एक पत्थर का एक बहुत बड़ा स्टेचू यहाँ ज़रूर मिला है और इसके बारे में जो है हिस्टोरियंस और बहुत सारे जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो उन्होंने इसको प्रिस्ट किंग का नाम दिया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। This statue has been found here, ये स्टेचू यहाँ पर मिला है। It is perhaps because archaeologist were aware of such existence of the priest king in Mesopotamia. अब इसको प्रिस्ट किंग जो है वो नाम दिया गया, वो इसलिए दिया गया कि मेसोपोटामिया की सभ्यता में इस तरह के प्रिस्ट किंग जो है वो अस्तित्व में थे। वहाँ पर वो एक पुजारी जो होते थे, टेंपल को देखभाल करने वाला व्यक्ति ही शासन के बहुत सारे निर्णयों को भी लेता था। तो हो सकता है कि शायद इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी इसी तरह की परंपरा या प्रथा रही हो और इस वजह से इसको प्रिस्ट किंग नाम दिया गया है स्टेचू का। लेकिन इसमें भी जो आर्कियोलॉजिस्ट जितने भी हैं वो एक मत एक राय नहीं है। Some archaeologists believe that there were no rulers in the Harappan civilization and everyone enjoyed equal status. कुछ हिस्टोरियन से वो इस बात को मानते हैं कि यहाँ पर कोई एक ही राजा रूल नहीं करता था और सब जगह अलग-अलग राजा रहे होंगे और सब लोग एक जैसा इक्वल स्टेटस रहते थे, मतलब जनता में कोई ऊंच नीच नहीं थी, सभी एक जैसे स्टेटस को फॉलो करते रहे होंगे। लेकिन दूसरे आर्कियोलॉजिस्ट हैं, others believe that there were various rulers in different cities and no single ruler. अब बहुत सारे दूसरे जो है वो ये कहते हैं कि यहाँ पर हो सकता है कि अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग रूलर रहे हों, ठीक है, और सारे शहर जो है अलग अलग राजाओं द्वारा शासित रहे होंगे। Another section of historians are of an opinion that were there was one single ruler in Indus valley civilization. और कुछ आर्कियोलॉजिस्ट और हिस्टोरियंस ये मानते हैं कि यहाँ पर एक ही राजा पूरे इस इतने बड़े क्षेत्र पर रूल करता रहा होगा। तो राजाओं से संबंधित यहाँ तीन ओपिनियन हैं, जिसमें पहला ये कहता है कि यहाँ पर किसी तरह का कोई शासक थे ही नहीं। दूसरा ये कहता है कि हर क्षेत्र के, हर शहर के अपने अपने अलग अलग राजा थे। और तीसरा ओपिनियन है वो इस बात को बताता है कि यहाँ पर पूरे इस क्षेत्र में सभी शहरों में एक ही राजा राज्य करते थे इतने बड़े क्षेत्र पर। It is because bricks and weights used in all Harappan cities were of the same standardized ratio. और जो एक ही राजा के पक्ष में, केंद्रीकृत शासन व्यवस्था के पक्ष में, उसमें ये एक महत्वपूर्ण तथ्य इस बात पर है कि इन सभी जगहों के शहरों में एक ही जैसे स्टैंडर्डाइज्ड ईंटों के नमूने प्राप्त हुए हैं। जो शहरों की व्यवस्था है, रोड्स और नालियों की व्यवस्था, वो एक जैसी मिली है, जिसके आधार पर केंद्रीकृत शासन प्रणाली के पक्ष में इतिहासकार अपना मत देते हैं। The last theory as of now appears to be most reasonable. और इसी वजह से ये जो तीसरी थ्योरी है जिसमें केंद्रीकृत शासन व्यवस्था रही होगी, उसको, उसके पक्ष में ज़्यादातर इतिहासकार सहमत हैं। तो इस सभ्यता के शासन प्रणाली से संबंधित ज़्यादा जानकारी नहीं मिली है, लेकिन जिस तरह का यहाँ यूनिफॉर्मिटी देखने को मिलती है उस आधार पर ज़्यादातर इतिहासकार इस सभ्यता को में ऐसा मानते हैं कि एक केंद्रीकृत शासन प्रणाली रही होगी यहाँ पर, और एक ही राजा इतने बड़े इस क्षेत्र पर सभी नगरों पर शासन करता रहा होगा और उसके लिए गए निर्णय सभी जगहों पर समान रूप से लागू किए जाते रहे होंगे। फिर अगर आगे चलते हैं यहाँ के लोगों के धार्मिक जीवन के बारे में, धार्मिक परंपराओं में उनकी किस तरह से आस्था थी, तो इस विषय पर भी जो है इतिहासकार और पुरातत्वविद एक मत एक राय नहीं है, क्योंकि इस तरह की कोई एविडेंस इस सभ्यता से अभी तक नहीं मिल पाए हैं जो इस सभ्यता के धार्मिक जीवन के बारे में स्पष्ट रूप से कुछ बता सके। There are no definite evidences which can help us to sketch the religious beliefs of the people in Indus Valley Civilization. Historians discovered the seal Proto-Shiva from the Harappan period. हाँ, यहाँ पर कोई स्पेशल धार्मिक जीवन को बताने वाली कुछ विशेष चीज़ें नहीं मिली है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी मिली है जो यहाँ के धार्मिक जीवन को इंडिकेट करती है, जिसमें से एक यहाँ पर एक विशेष प्रकार की सील मिली है जो इतिहासकार शिव के प्रारंभिक रूप के रूप में मानते हैं, और वो सील आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, जो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि यहाँ पर एक योगी मुद्रा में, एक योगी मुद्रा में बैठे हुए किसी व्यक्ति की जो है वो दिखाई दे रही है, जिसमें योगिक एक्सप्रेशन के साथ वो आलथी फालथी मारकर बैठे हैं, उस तरह की एक मुद्रा दिखाई दे रही है।
और इसी के आधार पर हिस्टोरियंस ने इस मुद्रा के आधार पर वहाँ पर किसी गॉड के बारे में इतिहासकार मानते हैं। They try to find evidence if the Harappans worshipped any gods और गॉडेसेस और हैड एनी रिलीजियस बिलीफ और इसी तरह की मुद्राओं के बेस पर वो यहाँ के धार्मिक जीवन को जानने की कोशिश करते हैं। The Rigveda, the earliest religious text, mention a god named Rudra who is later known by the name of Shiva. और ऋग्वेद जो कि एक वैदिक ग्रंथ है, सबसे पहले का ग्रंथ है, उसमें भी एक रुद्र नाम के देवता का वर्णन आता है जिसको शिव का प्रारंभिक रूप माना जाता है। और यहाँ पर जो यौगिक मुद्रा में जो मिली है मुद्रा, उसको देखकर बहुत सारे इतिहासकार इसको शिव का, प्रारंभिक शिव का रूप मानते हैं, इसको प्रोटो शिवा का नाम से माना जाता है। लेकिन ये जो रुद्र की मुद्रा जो है, रुद्र भगवान जो है वो किसी भी रूप में पाशुपति शिव या योगी के रूप में नहीं थे, तो दोनों सिमिलैरिटीज़ नहीं है। लेकिन यहाँ पर इस यौगिक मुद्रा के साथ कुछ जानवरों के ऑप्शंस और इस तरह के जानवरों के चित्र मिले हैं, जिसके आधार पर ये जो इतिहासकार हैं ये मानते हैं कि इस सभ्यता में ये जो मुद्रा मिली है वो पाशुपति शिव की रही होगी या शिव की भक्ति यहाँ पर चली रही होगी, लेकिन इस बारे में कोई एक मत नहीं है। Historians are confuse as to what the seal of Proto Shiva depicts. तो ये जो सील यहाँ मिली है ये वास्तव में भगवान शिव की है या अन्य किसी की है, इसके बारे में अभी जो इतिहासकार है वो एक मत नहीं है। फिर बात करते हैं हम इस सभ्यता के अंत की। तो सभ्यता के अंत के संबंध में अभी भी कोई विशेष जो है इस तरह के तर्क नहीं मिले हैं जिससे पता लगे कि ये सभ्यता का अंत क्यों हुआ था। We do not know how and why did the civilization came to an end. Various theories have been forwarded by historians depicting the downfall of the civilization. और इस सभ्यता के अंत के संबंध में अलग-अलग मत हैं इतिहासकारों के, जो इस सभ्यता के अंत के बारे में बताते हैं, और ये वो सारे मत हैं जो इतिहासकार रखते हैं। इनमें से कुछ इतिहासकार मानते हैं कि यहाँ वनों का विनाश हो गया था, वन का अंत हो गया था इस क्षेत्र में बारिश न होने की वजह से या अन्य किसी कारणों की वजह से, और इस सभ्यता में लोगों ने रहना छोड़ दिया। दूसरे कुछ इतिहासकार हैं या पुरातत्वविद हैं, वो ये मानते हैं कि इस क्षेत्र में जो नदियाँ थी उन नदियों में हमेशा बाढ़ें आती रहती थी और उन बाढ़ों की वजह से कभी बहुत ज़्यादा बाढ़ आ गई और इस सभ्यता के शहर जो है उस बाढ़ की वजह से उनके अंदर दब गए और फिर धीरे-धीरे लोगों ने यहाँ पर रहना छोड़ दिया। तो excessive flood is also a reason behind the end of this civilization, ऐसा कुछ इतिहासकार मानते हैं। फिर कुछ इतिहासकार इस बात को रखते हैं कि शिफ्टिंग और ड्राइंग अप ऑफ रिवर्स, या तो इस क्षेत्र में जो नदियां बहती थी उन्होंने अपना मार्ग बदल दिया, उन्होंने अपना रास्ता बदल दिया और वो दूसरी जगह से बहने लग गई, और इस वजह से जो लोग इन नदियों के किनारे रहते थे उन्होंने भी इन शहरों को छोड़कर उन नए स्थानों की ओर चले गए जहाँ से ये नदियाँ बहने लगी थी। और कुछ इतिहासकार ये मानते हैं कि यहाँ की नदियाँ जो है शायद सूख गई थी, उनमें पानी ख़त्म हो गया था और इस वजह से लोगों ने इस क्षेत्र में रहना बंद कर दिया। तो ये भी एक रीज़न इतिहासकार रखते हैं। फिर कुछ इतिहासकार ये मानते हैं कि invasion most probably by the Aryans, इस क्षेत्र में आक्रमण जो हुए थे या युद्ध की वजह से भी ये सभ्यता का अंत हो चुका था। और उसमें सबसे ज़्यादा इतिहासकार इस मत को रखते हैं कि जो आर्यंस जो मध्य एशिया से भारत में आए थे, उन आर्यंस के आने की वजह से, उनके आक्रमणों की वजह से इस सभ्यता के जो निवासी थे वो यहाँ से शिफ्ट होकर शायद कहीं दूसरे स्थानों की ओर चले गए। तो अंतिम और पांचवा कारण जो इतिहासकार मानते हैं वो है जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेटिक चेंजेस, कि इस क्षेत्र में या तो गर्मी बढ़ गई थी या सर्दियाँ बढ़ गई थी या इस क्षेत्र में जो नदियाँ थी वो सूख गई थी, और इन क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से यहाँ पर लोगों का जीवन संभव नहीं रहा, वो अपना जीवन निर्वाह नहीं कर पा रहे थे और इस वजह से उन्होंने इस क्षेत्र में रहना छोड़ दिया था, या फिर ये क्षेत्र जो है रेगिस्तान बन गया था, इसकी वजह से भी लोगों ने यहाँ रहना छोड़ दिया था। तो इस सभ्यता के अंत के समय संदर्भ में अलग-अलग विद्वानों के, अलग-अलग इतिहासकारों के अलग-अलग मत हैं, कोई भी एक मत पर सभी एक मत नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर इस सभ्यता के अंत का कोई एक कारण नहीं पूरी तरह से बता सकते हैं, कह सकते हैं कि क्या कारण रहा होगा। फिर इतिहासकार यहाँ के जो धार्मिक और अन्य तरह के जीवन है उसके बारे में जब वो स्टडी करते हैं तो कौन से वो कारण रहते हैं जो उनकी समस्या आते हैं, उनको डिपाइट करने में, उनको जो है जानने में किन कारणों की वजह से उन्हें समस्या आती है। तो देर वर थ्री रीजंस, तीन कारण होते हैं जिसकी वजह से इस क्षेत्र के रिलीजियस या धार्मिक जीवन के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं प्राप्त हो, हो पाई है। पहला, Harappan script is not helpful in understanding the civilization. इस सभ्यता को समझने में यहाँ की जो script है अभी तक उसको अनडिसाइफर्ड होने की वजह से पढ़ा नहीं जा सका, उसकी वजह से अभी तक इस क्षेत्र के धार्मिक जीवन के बारे में अभी भी कुछ भी कहा नहीं जा सका है। दूसरा, the most complicated is in terms of functions. Archaeologist have to decide whether for instance an artefact is a tool और an ornament और बोथ और something meant for ritual use. तो यहाँ पर जो बहुत सारे टूल्स, seals जो कुछ भी मिले हैं वो उनके बारे में इतिहासकार अभी भी एक मत नहीं हो पाया कि वो टूल्स किस पर्पज से यूज़ में लिया जाता था, उसका कोई रिलीजियस मीनिंग था या फिर वो किसी और दूसरे काम में आता था। जितने भी टूल्स ऑर्नामेंट्स यहाँ मिले हैं उनके यूज़ के संबंध में भी जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो एक मत नहीं है। तीसरा, many reconstructions of Harappan religions are made on the assumptions that later traditions provide parallels with earlier ones. बहुत सारे इतिहासकार जो है तीसरा रीज़न ये मानते हैं कि यहाँ के धार्मिक जीवन के संबंध में धार्मिक जीवन के संबंध में जो बहुत सारे मत अभिव्यक्त किए गए हैं वो मत जो है वो बाद में जो परंपराएँ इस क्षेत्र में चली थी, प्रचलित रही थी, उनके आधार पर बनाए गए हैं। तो आ, सिर्फ उनकी सिमिलरिटी के बेस पर इतिहासकार ये मानते रहे होंगे कि शायद इस सभ्यता में भी ऐसा होता रहा होगा। तो आ, इस सभ्यता के धार्मिक जीवन के संबंध में ज़्यादा जो जानकारी है वो यहाँ पर नहीं मिल।
और अब इस वीडियो के लास्ट में हम देखते हैं कि जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे, भारत के archaeological survey department of India के फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थे, उनका इस सभ्यता के बारे में क्या कंफ्यूजन था, उन्होंने वो जो है इस सभ्यता के अस्तित्व के बारे में क्या सोचते थे, और इसी चीज़ को अलेक्जेंडर्स कंफ्यूजन के नाम से जो है चैप्टर में दिया गया, हेडिंग दिया गया है। तो he was known as the father of Indian archaeology. सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व विभाग के पहले डायरेक्टर जनरल को भारतीय पुरातत्व का फादर या पिता या जनक कहा जाता है। उन्होंने ही भारत में सबसे पहले मिड नाइनटीन सेंचुरी से आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशंस का जो काम है, पुरातत्व की खुदाई का काम जो है भारत में स्टार्ट कराया था। लेकिन उनका जो मेन इंटरेस्ट था वो इस बात में था, अलेक्जेंडर का जो कन्फ्यूज़न था उसको ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा कि अलेक्जेंडर कनिंघम ये मानते थे कि भारत का जो इतिहास है, भारत की प्रारंभिक जो इतिहास है, it was from six century B C to fourth century C and later periods. Bharat का जो प्रारंभिक इतिहास है उनके अनुसार सिक्स सेंचुरी बी सी, छठी सदी जो ईसा पूर्व है, वहाँ से लेकर फोर्थ सेंचुरी के बीच में ही था। यानी भारत के सबसे पहले शहरों का विकास इसी काल के दौरान हुआ था। उससे पहले के किसी भी तरह की सभ्यता और संस्कृति के बारे में उन्हें ज्ञान ही नहीं था, या वो मानते ही नहीं थे कि उससे पहले भी भारत में कोई सभ्यता विकसित हो सकती थी। वो इस चीज़ पर विश्वास नहीं रखते थे। और उनके इस जो बिलीफ का कि भारत का इतिहास छठी शताब्दी ईसा पूर्व से ही था, उनके इस विश्वास का कारण था कि वो जो है उन्होंने चाइनीज़ पिलग्रिम्स जो थे, चीनी यात्री जो भारत में आए थे, फाशियन और श्वेनसांग जैसे, उनके लिखे हुए टेक्स्ट को बेस बनाकर उनका यह मानना था कि भारत का इतिहास जो फोर्थ और सेवन सेंचुरी ईस्वी के आसपास ही जो है उनके जो सोच की दृष्टिकोण जो था वहीं तक पहुंचता था। और आ, उन्होंने बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस और बहुत सारी चीज़ें जो कलेक्ट की थी भारत के इतिहास से रिलेटेड, वो भी इसी पीरियड के दौरान की कलेक्टेड की थी। और उनका यही मानना था कि भारत का इतिहास जो है सिक्स सेंचुरी बीसी से पहले का नहीं है, और भारत की जो पहली सिविलाइजेशन है, सबसे पुरानी सिविलाइजेशन है, वो गंगा और उसके आसपास के क्षेत्र में ही विकसित हुई थी। वो किसी भी दृष्टिकोण से यह नहीं मानते थे कि भारत का इतिहास या भारत की कोई सभ्यता उससे पहले भी विकसित हो सकती थी। तो इसी चीज़ को कहा जाता है अलेक्जेंडर्स कंफ्यूजन। ठीक है, ही site like Harappa did not fit well in his area of investigation. और इसी वजह से उनके जो इन्वेस्टिगेशन उन्होंने किया था उसमें हड़प्पा के आसपास उन्होंने कभी खुदाई करने की कोशिश ही नहीं की। उस क्षेत्र में उन्होंने किसी तरह का कोई एक्सकेवेशन नहीं किया था, क्योंकि वो ये मानते ही नहीं थे कि भारत की कोई सभ्यता उस क्षेत्र में भी विकसित हो सकती थी, क्योंकि उनका ये फर्म बिलीव था कि भारतीय सभ्यता संस्कृति जो है सिक्स सेंचुरी से पुरानी नहीं है और भारत का प्रथम जो शहर थे वो गंगा और उसके आसपास के क्षेत्रों में ही विकसित हुए थे। तो इसी के साथ आज का हमारा वीडियो जो है वो पूरा होता है। सभी को धन्यवाद। Thanks for watching this video. और आप सभी को जो इस चैप्टर के चार वीडियो जो है मैंने part one two three four में दिखाए हैं, उन सबको don't forget to like, comment, share and subscribe. और आगे की वीडियो में हम अगले चैप्टर जो क्लास ट्वेल्थ हिस्ट्री के हैं उनको लेकर मैं आपके सामने एक बार फिर प्रस्तुत होऊँगा। तब तक के लिए good bye and thanks to all for watching my videos. Thank you.